पंद्रह बीस साल में मजबूत बनते हैं और वो एक किलोमीटर पटरी बनाने में, एक ट्रेन की बोगी बनाने में बड़े से बड़े जंगल उजड़ जाते थे। अभी हम कंप्लीटली उसको स्टील पे आ गए हैं। हमारी बोगियां स्टील की है, हमारी पटरियां स्टील की है, वो तो पहले भी थी, यहाँ तक कि बीच में हम पटरी भी स्टील वाले लगाते थे, but due to something reason and strength ये हटा दिए, हम कंक्रीट पे आ गए हैं। बट कंक्रीट भी हम आरसीसी है, कंक्रीट और रॉड और स्टील की है, यानी वुडन ऑलमोस्ट समाप्त हो गई और हम क्या हो गए, पर्यावरण के अनुकूल हो गए, इन्वायरमेंट फ्रेंडली हो गए। हमारी भारतीय रेलवे इन्वायरमेंट को नुकसान नहीं पहुंचा रही है, डीजल खत्म हो गया, लकड़ियां यूज करना बंद कर दिए, अब इन्वायरमेंट को कहां नुकसान है, यानी इंडियन रेलवे ग्रीन रेलवे की तरफ बढ़ गई, इनडायरेक्ट रूप में सपोर्ट कर रही है ग्रीन रेलवे को। तो ये आजादी के बाद में जब अभी खास करके रोलिंग स्टॉक, क्योंकि मैंने बताया ना मेरी नौकरी बारह साल हुई है और पिछले आठ साल हुए होंगे, सात साल, जिस समय तक हम wooden sleeper मेंटेन कर रहे थे, हमारे पास wooden sleeper था और छोटा नहीं बड़े बड़े यार्ड में wooden sleeper भरे पड़े थे। आज देखने के लिए नहीं मिलता है, ना तो वुडन मिलेगा ना एसटीओ मिलेगा, स्टील sleeper खत्म हो गए, wooden sleeper खत्म हो गए। अभी हम फुल्ली कंक्रीट पे बेस्ड आ गए हैं, that is उसमें कहीं इन्वायरमेंट से कोई तकलीफ नहीं है और पूरे के पूरे रोलिंग स्टॉक स्टील बेस्ड आ गए हैं। That is very important. Next हमारा डिपार्टमेंट सिग्नलिंग। मैंने बताया आपको कि आज़ादी के पहले जो भारतीय रेलवे की सिग्नलिंग व्यवस्था थी बहुत लचर पचर थी, मतलब थी ही नहीं एक तरह से, क्योंकि सेफ्टी से बहुत कुछ मतलब नहीं था। चलाने वाले अंग्रेज और चढ़ने वाले भारतीय, कौन मरता है कौन जीता है, कौन मीडिया को ख्याल है कि न्यूज लिखेगा, ऐसी कुछ चीजें नहीं थी। लगभग आज के समय में ये जो आपको दिख रहा है, this is the modern signalling. Modern signalling comparatively जो कंपीट करती है ये यूरोपियन सिस्टम को, सील फोर सेफ्टी इंटीग्रिटी लेवल फोर, जो यूरोपियन स्टैंडर्ड की सेफ्टी है, जो अंग्रेजों की सेफ्टी है, हम उसके बराबर में सेफ्टी पे भारतीय रेल चला रहे हैं और ये सील फोर है। जबकि मैं बता रहा हूं अभी लास्ट ईयर तक हमने जो आजादी के कुछ समय के बाद ही वो सब खत्म हो जाना चाहिए थे इंफ्रास्ट्रक्चर पे इन्वेस्टमेंट करके, वो आज भी हम इलेक्ट्रोमैकेनिकल यार्ड को खत्म किया, मतलब लीवर फ्रेम को। इलेक्ट्रोमैकेनिकल तो ठीक है, अगर पैनल आपके पास है तो चलेगा, जिसको पैनल इंटरलॉकिंग बोलते हैं, वहां भी कुछ मैकेनिकल चीजें हैं, उसके साथ साथ इलेक्ट्रिसिटी यूज किया। बट जो लीवर फ्रेम थी हमारे पास, वो लोहे की लीवर से रेल चला रहे थे, वो अभी तक थी, जो कि जिसकी सेफ्टी इंटीग्रिटी लेवल वन के लेवल में आती थी, टू के लेवल में, टू से ऊपर वो जा ही नहीं सकता था। थ्री पे है हम जहां जहां पैनल है, और अभी हम आ गए सेफ्टी इंटीग्रिटी लेवल फोर पे, और ये पूरे वर्ल्ड रेलवे के साथ में कंपिटेटिव है। तो सिग्नलिंग सिस्टम अपग्रेड हो गया। दूसरा, जो आपके रेलवे ने अभी, पहले क्या था कि हमारे पास कुछ कुछ मॉडल आए अदर कंट्रीज के आए, बट अभी के समय में आपके पास स्वदेशी टकराव रोधी प्रणाली है, दिस इज द कवच।
ये एक ड्रीम प्रोजेक्ट था आपके पिछली सरकार का, यानी कि आपकी जो अभी की सरकार है, वर्तमान सरकार का एक ड्रीम प्रोजेक्ट था। और इस ड्रीम प्रोजेक्ट की सबसे खुशी उस दिन हुई थी। कहा जाता है ना कि जिस चीज को आप बनाए उस पर भरोसा भी आपका है कि अगर कोई आर्म्ड कंपनी बोलती है कि नहीं मैंने बुलेट प्रूफ जैकेट बनाया है, बुलेट प्रूफ जैकेट बनाया है, और उसकी जब डेमो की बारी आए तो उस कंपनी की डायरेक्टर या सीईओ खुद अपने बॉडी पे लगा के अपने स्टाफ को बोले कि एक काम करो, ए के सैंतालीस से मेरे ऊपर सौ गोलियां चला दो। अगर वो अविचल खड़ा रहता है वहां पे, तो यानी कि उसको अपने किए हुए पे, अपने आइडियोलॉजी पे और अपने स्टाफ पे आत्मविश्वास के साथ साथ एक भरोसा है कि हमने जो किया ईमानदारी के साथ किया और अच्छा किया, कोई बेईमानी नहीं है। बड़ा ही खुशी महसूस हुई थी कि जिस दिन कवच का ट्रायल था, बहुत वीडियो वायरल हुआ था। एक इंजन थे जिसके ऊपर में हमारे माननीय रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव जी खड़े थे, इंजन के ऊपर वो चढ़े हुए थे, और दूसरी तरफ से फुल स्पीड से एक इंजन आ रही थी जिसके ऊपर में हमारे रेलवे बोर्ड के चेयरमैन, उसमें शायद सुनीत शर्मा थे, वो बैठे हुए थे। एक तरफ आपके इंडस्ट्रीज के सीईओ बैठे हुए हैं और दूसरी तरफ उसके मिनिस्टर्स बैठे हुए हैं, और फिर उस ट्रेन को 110 की स्पीड से लाकर टक्कर मारने के लिए छोड़ दिया गया था कि नहीं, हमारी कवच इसमें लगी हुई है और हम सेफ हैं, कुछ नहीं होगा मुझे। और सेफली के साथ ये एक्सपेरिमेंट पूरा भी हुआ था। तो ये बड़ा अच्छा लगता है कि आपका आत्मविश्वास की लेवल कितनी ऊपर चली गई है, कितना हाई हो गया है कि आपके टॉप लेवल आपके कार्य को सराह रहे हैं या भरोसा कर रहे हैं। तो भारतीय रेलवे की सेफ्टी का ये एक नमूना है जो सिग्नलिंग ने दिया। इससे अधिक और कहने के लिए कुछ नहीं है जो सिग्नलिंग ने दिया, और आगे और भी कार्य चल रहे हैं, बढ़ते जा रहे हैं। इन बात पे साल 2023 हम लोगों के लिए अच्छा नहीं रहा, त्रासदी भी आई, तो इसे भी चर्चा से छोड़ना उचित नहीं लगा, तो मैंने इसे भी लेके आया। सुरक्षा संरक्षा की बात अगर करें तो वो एक्चुअली आम पब्लिक इसे सुरक्षा के नाम पे जानते हैं, तो मैं भी लिख दिया, लेकिन वस्तुतः ये जो घटना है ये संरक्षा है। सुरक्षा होती है सिक्योरिटी, चोरी डकैती हो गया बचा लिए, वो आरपीएफ का काम है, वो प्रोटेक्ट करते हैं। लेकिन अगर कुछ टेक्निकल चीजों में गड़बड़ी होती है, कुछ टेक्निकली खामियां होती है और कुछ ऐसे इंसिडेंट हो जाए जो पीछे तस्वीरों में दिख रही है, तो इसको हम टेक्निकल लैंग्वेज में संरक्षा बोलते हैं, सेफ्टी। सुरक्षा और संरक्षा में भारतीय रेलवे टॉप में है। हाँ ठीक है, कुछ बुरे अनुभव रहे, रिसेंटली रहे, फोटो डालना मैं नहीं भूला, बहुत दुखदाई था, बदनामी भी हुई हमारी भारतीय रेल की, वर्ल्ड लेवल पे बदनामी हुई। कुछ तकनीकी खामियां रही होंगी, क्योंकि तकनीकी चीजों पे ना भी नहीं कहा जा सकता है। टाइटेनिक जैसा जहाज डूब सकता है, बड़े-बड़े एरोप्लेन जिनकी तकनीकी जीरो एक्सीडेंट पे चलती है वो क्रैश हो सकता है। तो 100% तो नहीं कह सकते हैं कि तकनीकी खामियां हमारे में भी नहीं आ सकती हैं, आई पॉइंट वन परसेंट चांस होगा कहीं, लेकिन भयावह है। हमारे द्वारा किसी भी कारण से, चाहे मानवीय भूल से हो या तकनीकी भूल से हो, जिस कारण से भी अगर कोई इस प्रकार की संरक्षा में चूक होती है, सुरक्षा में चूक होती है, तो आपके सामने जीता जागता उदाहरण है कि हमारा एक गलत काम जो भारतीय रेलवे के संरक्षा से जुड़े हुए कर्मचारी हैं उनके द्वारा किया हुआ एक गलत डिसीजन, एक गलत काम, एक छोटी सी मुश्किलें कितना बड़ा भयावह त्रासदी के रूप में लेके आ सकती है कि हम लंबे समय तक इससे उबर नहीं सकते हैं। और हमें जानने वाले जो भी देख रहे हैं, बहुत लोग जानते हैं कि जब ये घटना हुई थी उसके बाद महीनों हमारी आपकी लगभग बात बंद सी हो गई थी, ऑनलाइन भी बंद हो गई थी। इतने हम लोग अंदर से डरे सहम गए थे कि क्या कर दिया। होने वाले कुछ लोग नहीं थी, बट हम एक ऑर्गेनाइजेशन से जुड़े हैं तो जिम्मेदारी सबकी बनती है कि हमारी ऑर्गेनाइजेशन के तरफ उंगली ना उठे, ऐसा काम हम ना करें। किसी भी तकनीकी हो, क्योंकि तकनीकी भी तो हम ही बना रहे हैं, टेस्टिंग कर रहे हैं, इंप्लीमेंट कर रहे हैं, और उस तकनीकी के ऊपर हमारे रेल मंत्री और सीईओ एक एक इंजन पे चढ़ के उसकी टेस्टिंग कर रहे हैं और वो सेफ हो रहा है, तो आम पब्लिक के समय फेल क्यों होगा? तो हमारी तकनीकी फेल भी नहीं होनी चाहिए। बट हुई तो कुछ बुरे मामले को अगर हम छोड़ दें तो भारतीय रेलवे में समग्र सुरक्षा और संरक्षा में बहुत वृद्धि हुई।